Hello everyone, welcome back to sscmathon. Time and distance का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये कब आया था? SSC CGL tier 1 2010 में पूछे गए थे। क्या दिया हुआ है देख लेते हैं। A train 240 metre long crosses a man walking along the line in opposite direction at the rate of 3 kilometre प्रति घंटा in 10 seconds. The speed of the train is, तो देखो क्या दिया हुआ है, 240 मीटर लॉन्ग ट्रेन क्या करता है, क्रॉस करता है along line in opposite direction at a rate of 3 kilometre per hour. एक आदमी ट्रेन जिस तरफ जा रहा था उसके ऑपोजिट तरफ चल रहा है 3 किलोमीटर प्रति घंटे में, तो उसी ट्रेन ने क्या किया, 240 मीटर 10 सेकंड में क्रॉस किया। तो 240 मीटर 10 सेकंड में क्रॉस करता है, मतलब स्पीड कितना हुआ, 24 मीटर पर सेकंड। तो इसी को किलोमीटर प्रति घंटे में करने के लिए किससे गुना करना पड़ता है, 24 इंटू एटीन अपॉन फाइव से गुना करना पड़ता है, तो मीटर पर सेकंड हो गया। तो जैसे ही ये एटीन अपॉन फाइव से गुना करते हो तो कितना आता है, ये पॉइंट फाइव वाला फंडा आ गया। तो 24 और यहाँ पे 18 के जगह पे कितना हो सर, 5 से काटेंगे तो पाँच पाँच तीन पंद्रह, सोलह सत्रह अठारह, पाँच छः तीस, तो चौबीस गुना छत्तीस हो जाएगा इसका स्पीड, रिलेटिव स्पीड। तो 24 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स, तो इसको हटाओ 10 करो, तो इसको गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, छत्तीस दूना बहत्तर सेवन ट्वेंटी, और बहत्तर दूना सात दूना चौदह एक सौ चवालीस, तो वन फोर्टी फोर, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया, और यहाँ से आ गया चार, चार पाँच छः, सात एकम आठ, तो एट सिक्सटी फोर अपॉन टेन, तो ये आ जाता है स्पीड 86.4 स्पीड आएगा। लेकिन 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 ध्यान से सुनना, ये देखो यहाँ पे भी दिया हुआ है, लेकिन ये स्पीड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखो जब आप इधर चल रहे हो, मतलब ट्रेन इधर एक किलोमीटर प्रति घंटे के से चल रहा है और आदमी यहाँ पे 3 किलोमीटर प्रति घंटे से चल रहा है, तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाता है, एक्स प्लस थ्री, इस हिसाब से क्रॉस करता है। तो इसी ये जो 86.4 दिया हुआ है ये एक्स प्लस थ्री के वैल्यू दिया हुआ है, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, 83.4 इज द करेक्ट आंसर। तो कितना किलोमीटर प्रति घंटा आया, option number 3 is the correct answer, ठीक है। अगर कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, उसमें पूछ सकते हो, और अगर कोई डाउट नहीं हुआ तो उसमें लाइक कर दिया करो फटाफट से, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना बेल आइकन को दबा के। Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.